ऐसा कोई सगा नहीं जिसे नीतीश ने ठगा नहीं। ये हमारा नहीं बल्कि bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi का कहना है। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। jdu के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के इस्तीफे के बाद bihar में सियासत तेज हो गई है और इसी बीच जो है Jitan Ram Manjhi ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स हैंडल पर लिखकर nitish kumar पर हमला बोला है और ललन सिंह को भी जो है नसीहत दे दी है। आपको बता दें कि Jitan Ram Manjhi ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा है कि nitish kumar की तीन वर्षीय योजना के तहत ललन सिंह का भी पत्ता साफ कर दिया गया है। वैसे ललन बाबू को समझना चाहिए था कि जो nitish kumar फर्नांडिस साहब के ना हुए, आरसीपी बाबू शरद यादव, दिग्विजय सिंह के ना हुए, वो उनके कैसे होंगे। ऐसा कोई सगा नहीं जिसे नीतीश ने ठगा नहीं। और Jitan Ram Manjhi ने अपने एक्स हैंडल पर यह लिखकर nitish kumar पर हमला बोला है। और साथ ही आपको बता दें कि Jitan Ram Manjhi जब से महागठबंधन सरकार से अपना नाता तोड़े हैं, तब से लगातार nitish kumar पर हमला बोलने में एक मिनट भी हिचकिचाते नहीं है। आपको बता दें कि हाल ही में अट्ठाईस दिसंबर को jdu की राष्ट्र कार्यकारिणी की बैठक हुई थी, जिसमें यह खबर सामने निकल कर आ रही थी कि jdu राष्ट्र कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक के दौरान बड़े उलटफेर देखे गए। इसमें ललन सिंह ने इस्तीफा दे दिया और अब पार्टी की कमान nitish kumar के हाथों में है। इससे पहले राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में ललन सिंह ने इस्तीफा nitish kumar को सौंप दिया। उन्होंने अपने इस्तीफे की पेशकश ये करते हुए की कि उन्हें लोकसभा चुनाव में अपने संसदीय क्षेत्र में सक्रिय होना है, इसके लिए वो पार्टी की कमान खुद अपने हाथों में नहीं रख सकते हैं। बाद में उन्होंने इस्तीफा दिया, जिसे स्वीकार किया गया। अब nitish kumar उनकी जगह पार्टी के अध्यक्ष होंगे। बता दें कि उनके अध्यक्ष बनने का औपचारिक ऐलान शुक्रवार शाम पांच बजे हुआ। वहीं ललन सिंह भी यही चाहते थे कि उनके इस्तीफे के बाद कोई पार्टी की कमान संभाले तो वो nitish kumar हो। ललन सिंह ने भी कहा है कि पार्टी के सर्वमान्य नेता nitish kumar ही है, उन्हें ही राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद संभालना चाहिए। तो देखिए, चुनाव का हवाला देते हुए ललन सिंह ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया और उसके बाद से न सिर्फ bihar में बल्कि पूरे देश भर में जो है अब ललन सिंह सुर्खियां बटोर रहे हैं और तमाम मीडियो में सुर्खियां बटोर रहे ललन सिंह। और इसी कड़ी में अब bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi का अपने एक्स हैंडल पर लिखकर nitish kumar पर हमला बोला है और उन्होंने ललन सिंह को भी नसीहत दी है। उन्होंने कहा है कि ललन बाबू को मालूम होना चाहिए कि nitish kumar अपने सगे के कभी नहीं हो सकते हैं। आपके इस वीडियो पे क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.